नमस्कार, मैं MANUKUL, motivational speaker and success coach. I welcome you in my two minutes with MANUKUL program. आज का विषय है, मैं कौन हूँ? क्या मैं शरीर हूँ? क्या मैं मन हूँ? क्या मैं हाथ हूँ? क्या मैं पैर हूँ? क्या मैं आँख हूँ? 95% लोग ये जानते हैं और वो ये समझते हैं कि वो अपने आप को जानते हैं, लेकिन ये इल्यूजन है। 95% लोग इस पृथ्वी पे अपने आप को नहीं जानते और यही सबसे बड़ा विषय है। लेकिन इसकी पढ़ाई स्कूलों में नहीं होती। जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो सबसे ज़्यादा लीस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है स्कूलों में। हम उसे बाद के लिए छोड़ देते हैं कि वो बाद में पढ़ेगा, वो बाद में जानेगा। ध्यान रहे, मैं, मेरा नाम MANUKUL है और ये नाम शब्द है जो शब्द मुझे मेरे पिता और मेरी माँ ने मुझे दिया। मैं शब्द नहीं हूँ, मैं कुछ और हूँ। मैं हाथ नहीं हूँ, ये मेरा हाथ है, ये मेरा पैर है, ये मेरा पेट है, ये मेरा सिर है, तो फिर ये मेरा कौन है? यानी मेरा कोई है, समथिंग इज देयर। वो मेरा एक Spiritual Being है। I AM a spiritual being having an intellectual mind living in my body. अगर कोई मुझे पूछे कि मैं कौन हूँ तो I AM a spiritual being. And ये जो स्पिरिट है, it is evenly present at all the places at all the time. ये सब जगह पे फैला हुआ है। Spirit is available all the places and evenly present. यानी मेरे शरीर के अंदर वो है, वही बाहर है, वही पेड़ों में है, वही नदियों में है, वही आसमान में है, हर जगह वही है। ईश्वरः सर्वभूतानां हृदय से अर्जुन तिष्ठति। भगवान कृष्ण ने अर्जुन को कहा कि तुझे बाहर जिसे खोज रहा है तुम जिसे, वो तेरे हृदय स्थल पे है, तू मुझे वहाँ देख सकता है। मयि सर्वमिदं प्रोक्तं सूत्रे मणिगणा एव मत्तः परंतरम नान्यत् किंचित् तस्ति धनंजयः मयि सर्वमिदं प्रोक्तं सूत्रे मणिगणा एव। ये जो इतनी चीज दिख रही है अर्जुन, ये पूरा ब्रह्मांड मेरे गले में मां एक माले की तरह गुथा हुआ है। सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। Everything is a vibration, everything is vibrating on some frequency.
ये स्टेशनरी कुछ भी नहीं है, ये बाइपोलर वर्ल्ड है। हमें इस बात को समझना पड़ेगा। यहां पे law of transmutation of energy है, ट्रांसम्यूटेशन ऑफ एनर्जी है। हर चीज अपना स्वरूप बदल रही है। Law of transmutation, energy is transmuting, एक स्वरूप से दूसरा स्वरूप, दूसरे स्वरूप से तीसरा स्वरूप। We are changing. लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है हमारी कंडीशनिंग, हमारी एनवायरनमेंट। हमने अपने आप को जानने की कभी कोशिश ही नहीं की और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम आज मनुष्य फेस कर रहा है। मुझे चौवन साल लग गए। अगर मैंने ये क्लास सिक्स में पढ़ा होता, अगर मैंने क्लास सेवेंथ और एट्थ में ये पढ़ा होता कि ईश्वर सर्वभूतानां हृदय से अर्जुन तिष्ठति, तो आज शायद मैं कुछ और होता। Because life is a manifestation. जैसे फूल खिल रहा है वैसे खिलना है मुझे। तो मेरा फूल चौवन साल के बाद खिल रहा है, जबकि ये छठी क्लास के बाद ही खिलना था। लेकिन इसे रोका किसने? हमारी कंडीशनिंग ने रोका। हमें जो सिखाया गया वो सब गलत सिखाया गया कि मैं एक Human Being हूं। I AM not a human being, I AM a spiritual being having an intellectual mind and living in a human body. मैं Human Being नहीं हूं, मैं Spiritual Being हूं। और जो कहता है कि तुम Human Being हो, they are just politicizing the things. This is simple political science, this is division. हर कुछ में मैं ही हूं, मैं ईश्वरीय हूं। I AM godly, I AM a co creator of my life, I AM creating my life every second, every minute I am creating. और वो कैसे हम करना बना रहे हैं? Thoughts. Thought is the process. Thought is flowing into my conscious mind and it is passing to and through me. And the thought is that spiritual power. ये थॉट स्पिरिट का वो बहुत बड़ा पावरफुल पोर्शन है। Thought is not a very small thing. Thought is energy. Thought is spiritual energy. So what is coming to and through you, that is creating you. And now the God has given us, I have that authority, I have that power to transform that thought, to change that thought by our reasoning process, inductive and deductive process. हमें किसको पकड़ना है, किसको छोड़ना है, that art has to be learned. लेकिन अफसोस, मुझे चौवन साल लग गए, आज तक मुझे किसी ने समझाया नहीं।
मैं MANUKUL वर्कशॉप लेता हूँ, Seminars लेता हूँ। सात दिन का वो सेमिनार होता है। ये लॉकडाउन पीरियड चल रहा है इसलिए ये ऑनलाइन Seminars चल रही हैं, जहाँ मैं उस गूढ़ तत्व को, that spiritual energy, how it is working, जितना मैंने सीखा है, जितना मैंने अपने गुरुओं से, मैंने चारों तरफ अपनी ज़िंदगी को ऑब्जर्व करके सीखा है, that I train the students, professionals and make them a spiritual being, make them productive being. हम हारने नहीं आए यहां पे, कोई मनुष्य हारने नहीं आया। मनुष्य का जन्म ही हारने के लिए नहीं हुआ है। मनुष्य का जन्म अपने ऊपर विजय प्राप्त करने के लिए हुआ है, अपने आप को समझने के लिए हुआ है। हम जानवर नहीं हैं, हम गरीब बनने नहीं आए। गरीबी तो मैंने मोल लिया है अपनी कंडीशनिंग से, अपने इन्वायरमेंट से, हमें गरीब बनाया गया है। हम बचपन से गरीब नहीं थे, लेकिन हमें गरीबी में ढकेला गया है। So if you really want to know who you are, if you really want to know what your true self is, if you really want कि मुझे उस मैनिफेस्टेशन के प्रोसेस को समझना है, उस यूनिवर्सल लॉ के प्रोसेस को समझना है, अपने डेफिनेट पर्पस को समझना है, अपनी विजन बोर्ड को कैसे तैयार करना है, अपनी सेल्फ कॉन्फिडेंस को कैसे निखारना है, करेज को, फेथ को, फियर को समझना है। Because what I AM talking, this all words are non physical word. और ये फरी शरीर फिजिकल है तो जो दिख रहा है उस पर ज़्यादा विश्वास होता है, जबकि हमारा ईश्वर भी नॉन फिजिकल है। That God is also non physical, और नॉन फिजिकल से ही फिजिकल बनता है। That has the power, that is called higher faculties of mind, that is creating something, that imagination is converting into shape. So law of transmutation है। सो अगर ये सब आप जानना चाहते हैं तो you must attend my 7 days personal victory masterclass. For that you may WhatsApp me, you may call me, and I can guarantee that within 7 days you are a transformed person, you are a changed person. Thank you and God bless you. Kindly give me the feedback.